Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को ट्रांसजेनिक पादप के बारे में बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि ट्रांसजेनिक पादप क्या होते हैं। तो किसी पादप में विदेशी जीन को प्रतिपादित करने से बना नया पादप ट्रांसजेनिक पादप कहलाता है। मतलब किसी पौधे में ऐसे विदेशी पौधे के जीन को डाला जाए जो उस पौधे के कुल के किसी भी सदस्य से ना मिलता हो, यहाँ तक कि किसी अन्य पौधे से भी ना मिलता हो, तो बना नया पौधा ट्रांसजेनिक पादप कहलाता है। तो जब किसी एक पौधे में किसी विदेशी पौधे के जीन को डालते हैं तब बने पौधे को ट्रांसजेनिक पादप कहा जाता है। अब प्रश्न ये बनता है कि एक पौधे में जीन को कैसे या किससे डालते हैं? तो पादप में किसी बाह्य जीन को सम्मिलित करने के लिए अनेक प्रकार के वेक्टर का प्रयोग किया जाता है। बता दें कि पौधों या पादपों में जीन स्थानांतरण के लिए मुख्य रूप से प्लाज्मिड्स काम में लाए जाते हैं, यानी एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिएशंस का ट्यूमर या अबुर्द जो होता है प्रेरणात्मक प्लाज्मिड काम में लाया जाता है। इसके अलावा माइक्रो इंजेक्शन के द्वारा, इलेक्ट्रोपोरेशन के द्वारा आदि नवीन विधियों के द्वारा जीन स्थानांतरित किए जाते हैं। ट्रांसजेनिक पादप अपने मूलभूत प्रकार यानी वाइल्ड टाइप से केवल विदेशी जीन के द्वारा ही भिन्न होते हैं, फॉरेन जीन के द्वारा ही भिन्न होते हैं। अतः ट्रांसजेनिक पादपों में वह लक्षण भी निहित होते हैं जो ये विदेशी जीन इनमें समावेश कराते हैं। इस प्रकार ट्रांसजेनिक पादपों द्वारा वैज्ञानिक मन चाहे लक्षणों वाले नए पादप उत्पन्न कर सकते हैं, चाहे ये लक्षण मानव जीन के लिए उपयोगी हों या अनुपयोगी हों। इन लाइनों को अच्छी तरह से आपको समझा देते हैं। ट्रांसजेनिक पादप अपनी जाति से केवल विदेशी जीन से ही अलग होते हैं। मतलब जब इनमें विदेशी जीन डालते हैं तभी ये दूसरी तरह के लक्षण प्रकट करते हैं। मतलब हर ट्रांसजेनिक पादप में विदेशी पादप के जीन मिले होते हैं, इसीलिए वैज्ञानिक इन पादपों से मन चाहे लक्षण पैदा कर लेते हैं। अब मन चाहे लक्षण तो उत्पन्न हो गए, लेकिन जरूरी नहीं है कि ये लक्षण उपयोगी ही हैं या अनुपयोगी भी हो सकते हैं। चलिए अब ट्रांसजेनिक पादपों का महत्व समझ लेते हैं, अर्थात इंपॉर्टेंस ऑफ transgenic plants के बारे में समझ लेते हैं। तो महत्व के अंतर्गत कीटों के प्रति सहनशीलता, विषाणु के संरक्षण, संचायक प्रोटीन और प्रकाश नियंत्रित जीन, ये आश्चर्यचकित तथ्य होते हैं। मतलब ट्रांसजेनिक पादप कीटों के प्रति सहनशील होते हैं, अर्थात इनमें जल्दी कीट नहीं लगते हैं। विषाणु से संरक्षण मतलब वायरस से प्रोटेक्टेड होते हैं, वायरस का इन पर कोई असर नहीं होता है, अर्थात वायरस इन पर जल्दी आक्रमण नहीं करते हैं। और संचायक प्रोटीन का मतलब ये है कि इनमें अधिक प्रोटीन स्टोर होती है, अधिक प्रोटीन संचित होती है, आदि तरह से ये महत्वपूर्ण होते हैं। तो कुल मिलाकर के इन लाइनों का अर्थ यह हुआ कि खेतों में बोने के बाद ट्रांसजेनिक जो पादप होते हैं या ट्रांसजेनिक पादप वाली जो फसलें होती हैं, ये कीट प्रतिरोधक क्षमता, कवकनाशी प्रतिरोधक क्षमता और विषाणुओं से बचाव का ऊंचा स्तर बनाए रखती हैं। इसी प्रकार से मक्का, आलू व कपास के ट्रांसजेनिक पादप अत्यधिक उत्पादन और कीटों के प्रति सहनशील होते हैं। तो इस प्रकार से ये महत्व के अंतर्गत हो जाएगा। तो आज के युग में जीन क्रांति ने तहलका मचा दिया है। बाजारों में ताज़े टमाटर, फल व सब्जी के रंग रंगत सभी को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। टमाटर को पिलपिला होने से रोकने व उसकी कठोरता बनाए रखने के लिए उसमें किसी कीटाणु या वायरस के जीन्स पौधे में ही ट्रांसप्लांट कर दिए जाते हैं। तो इस प्रकार से ये महत्व हो जाएंगे। चलिए अब ट्रांसजेनिक पौधों या ट्रांसजेनिक पादपों को विकसित करने के उद्देश्यों को डिटेल से समझ लेते हैं। तो पहला है प्रतिरोधी जातियों का विकास, यानी ऐसे पादपों का विकास किया जा रहा है जिनमें रोग पैदा करने वाले विषाणुओं और कवकों से संक्रमण से बचे रहने की क्षमता होती है, जैसे तंबाकू, चावल, आलू, टमाटर, पपीता आदि ऐसी फसलें हैं जिनमें वायरस और कवक का असर जल्दी नहीं होता है। फिर अगला है पीड़कनाशी प्रतिरोधी फसलों का विकास। तो पीड़कनाशी यानी पीड़क का मतलब है जो फसलों में कीड़े मकोड़े लगते हैं, कीट पतंगे आदि जो लगते हैं, यानी जीनी इंजीनियरिंग के द्वारा ऐसे ट्रांसजेनिक पादप किस्मों का विकास किया गया है जिनको पीड़कनाशी दवाओं की आवश्यकता नहीं होती है, यानी जो कीटनाशक दवाएं हैं उनकी ज़रूरत नहीं होती है। और जब इन पीड़कनाशी रसायनों का कम प्रयोग होगा तो मनुष्य का स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, क्योंकि जब कोई रसायन फसलों पर छिड़का जाता है तो उसका कुछ न कुछ असर फसल के दानों पर भी होता है और हम लोग उन्हीं अनाज के दानों को खाते हैं जिससे हमारे स्वास्थ्य पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। आपने देखा होगा, सुना होगा, जो पहले के लोग उम्र बहुत अधिक होती थी उनकी, लेकिन अब धीरे-धीरे करके कम हो रही है। तो इनमें से कुछ हद तक पीड़कनाशी रसायनों का भी योगदान माना जा सकता है। फिर अगला उद्देश्य है भंडारण के समय होने वाले नुकसान में कमी। तो जीनी अभियांत्रिकी का उपयोग करके टमाटर की ऐसी ट्रांसजेनिक पादपों का विकास किया गया है जो देर से पकती हैं और काफ़ी समय तक बिना खराब हुए रखी जा सकती हैं। मतलब ये कि टमाटर को पिलपिला होने से रोकने और उसकी कठोरता को बनाए रखने के लिए जीन्स को पौधे में ट्रांसप्लांट किया गया है। इस प्रकार से ज़्यादा दिनों तक टमाटर को रखा जा सकता है। फिर अगला है पादप प्रजातियों की उत्पादन क्षमता बढ़ाना। तो नए जीन्स प्रवेश करा करके ऐसे ट्रांसजेनिक पादप बनाए गए हैं जिनसे फसलों की पैदावार बढ़ गई है।
पौधों पर फल ज़्यादा लगते हैं, बीज का आकार बड़ा हो गया है और बीज अधिक संख्या में भी बनने लगे हैं, इसीलिए उत्पादन क्षमता बढ़ गई है। जैसे टमाटर, प्याज, मटर, गेहूँ, चावल, मक्का आदि प्रजातियों का विकास ऐसे ही किया गया है या इसी उद्देश्य से किया गया है। फिर अगला है पादपों में नाइट्रोजन अनुबंधन क्षमता का विकास, मतलब genetic engineering के द्वारा नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले जो जीवाणु होते हैं, कौन सा जीवाणु होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाला? राइजोबियम। तो राइजोबियम के जीन को दूसरी फसलों में डालने का प्रयास किया जा रहा है या प्रयास जारी हैं ताकि नाइट्रोजन वाले उर्वरकों का कम प्रयोग करना पड़े। तो इस प्रकार से ट्रांसजेनिक पादपों के माध्यम से नाइट्रोजनधारी उर्वरकों का प्रयोग कम करना पड़ेगा। फिर अगला है घास फूस नासी प्रतिरोधी प्रजातियों का विकास। तो जब हम कोई फसल खेत में बोते हैं तो बहुत सारा खरपतवार उग जाता है और उस खरपतवार को हटाने के लिए हम लोग खरपतवार नासी, शाक नासी रसायनों का छिड़काव करते हैं, विभिन्न प्रकार के रसायनों का छिड़काव करते हैं, जिसके कारण फसल प्रभावित होती है और पर्यावरण भी प्रदूषित होता है। साथ ही साथ फसल के दाने भी कुछ न कुछ हद तक प्रभावित हो जाते हैं। इसलिए अब ट्रांसजेनिक पादप के माध्यम से कपास, मक्का, तंबाकू, सोयाबीन आदि के पौधे तैयार किए गए हैं जो इन रसायनों को नष्ट करते हैं, यानी इस होने वाली हानि को ख़त्म करते हैं, चाहे वो घास फूस नासी हो चाहे शाक नासी हो। तो इसकी प्रतिरोधी जातियों का विकास किया गया है। फिर अगला है पादपों में पोषक पदार्थों के पोषण स्तर में वृद्धि। तो ऐसी फसलों और सब्जियों का विकास किया गया है जिनमें प्रोटीन, विटामिन आदि अधिक मात्रा में हो, यानी आम जनता को पौष्टिक भोजन प्राप्त हो। इसीलिए ट्रांसजेनिक पादपों का विकास किया गया है ताकि पादपों में पोषक पदार्थों की पोषण जो क्षमता है, जो प्रोटीन्स है, जो विटामिन्स है, वो अधिक मात्रा में उपलब्ध हो सकें, जिससे आम जनता को लाभ होगा, गरीब जनता को लाभ होगा। अगला है खाने योग्य वैक्सीन का उत्पादन, अर्थात टमाटर और आलू के ऐसे पौधों को तैयार किया जा रहा है, टमाटर व आलू के जीएम पौधों को तैयार किया जा रहा है जिनको खाने से मनुष्य व पशुओं में आंत्रीय रोग उत्पन्न होने वाले विषाणुओं के प्रति वैक्सीन उत्पन्न होने वाले जीन हों और उनको खाने से टीकाकरण की आवश्यकता ही नहीं रहेगी। यानी कि जो विभिन्न प्रकार के रोग हो जाते हैं उन रोगों के टीके लगवाए जाते हैं तो उन टीकों की आवश्यकता नहीं होगी, टीका लगवाने की जरूरत नहीं होगी। यानी ऐसे टमाटर और आलू के पौधे तैयार किए जा रहे हैं, ट्रांसजेनिक पादप ऐसे बनाए जा रहे हैं। तो इस प्रकार से बहुत सारे उद्देश्य हैं और भी मैंने कुछ मुख्य मुख्य उद्देश्य आप लोगों को बताए हैं। चलिए अब कुछ ट्रांसजेनिक पौधों की सूची देख लेते हैं। तो पहला है सुनहरा चावल। सुनहरा चावल उन क्षेत्रों के लिए उपयोगी है जिन क्षेत्रों के लोगों में विटामिन ए की कमी थी, तो उन क्षेत्रों में इसका विकास किया गया है। फिर अगला है बीटी मक्का, बीटी कपास, बीटी धान। ये पीड़क प्रतिरोधी किस्में हैं, यानी इनमें पीड़क नहीं लगते हैं। फिर अगला है फ्लेवर सेवर टमाटर। तो ये genetic engineering द्वारा या आनुवंशिक अभियांत्रिकी के द्वारा मॉडिफाइड फल है। ये फल पकने पर पिलपिले और ढीले नहीं होते हैं। बता दें कि इस टमाटर का जीनी परिवर्तन कैलिफोर्निया में वैज्ञानिकों ने किया था। और कुछ ऐसे ही ट्रांसजेनिक पादपों के उदाहरण हैं, जैसे टमाटर है, चुकंदर है, शलजम है, बैंगन है। यदि परीक्षा में पूछा जाता है कि कुछ ट्रांसजेनिक पादपों के उदाहरण बताइए तो या फसलों के नाम बताइए, तो आप इन फसलों के नाम बता सकते हैं। तो आशा है आप लोगों को ट्रांसजेनिक पादप अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, जो कि जीनी अभियांत्रिकी या genetic engineering या आनुवंशिक अभियांत्रिकी की उपयोग करके ट्रांसजेनिक पादपों को बनाया गया था। अगले वीडियो में आप लोगों को ट्रांसजेनिक जंतु या transgenic animals के बारे में बताएंगे। तो अगले वीडियो की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।